गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में ज्योमेट्री में पॉइंट लाइन लाइन सेगमेंट और रे के बारे में बताया था। तो आज मैं आपको लाइन सेगमेंट को मेजर करना और ड्रॉ करना सिखाऊँगी। पहले हम मेजर करना सीखेंगे। मैंने आपको लाइन सेगमेंट के बारे में बताया था कि लाइन सेगमेंट क्या होता है। Line segment has two end points. Line segment का स्टार्टिंग पॉइंट भी होता है और एंडिंग पॉइंट भी होता है। And it has a fixed length. Line segment को हम मेजर कर सकते हैं, इसका फिक्स्ड लेंथ होता है। ठीक है, तो आज हम लाइन सेगमेंट को मेजर करना सीखेंगे, फिर हम ड्रॉ करना भी सीखेंगे। ये देखिए, ये एक स्केल है जो आप सबके पास होता है। तो हम इस स्केल से लाइन सेगमेंट को मेजर करेंगे। ठीक है, जैसे कि ये लाइन है, इसे हमें मेजर करना है। तो जब भी हम मेजर करेंगे तो हम जीरो से स्टार्ट करेंगे और जितना तक ये जाएगा लाइन वहां तक ये मेजर होगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए स्केल में, स्केल में देखिए zero one two three four, ये जो नंबर्स हैं, ठीक है, ये सेंटीमीटर में है। जब भी हम मेजर करेंगे स्केल से तो हम स्केल के सेंटीमीटर के साइड से मेजर करेंगे, इस साइड से हम मेजर नहीं करेंगे। सेंटीमीटर यहाँ देखिए लिखा हुआ है, हम सेंटीमीटर के साइड से मेजर करेंगे। और यहाँ पे हर एक नंबर के बीच में जो गैप है उसमें टेन लाइंस होते हैं। ठीक है, जैसे जीरो टू वन है उसमें टेन लाइंस हैं, वन टू टू है इसमें बीच में टेन लाइंस है। इसी में हर नंबर के बीच में यहाँ पे लाइंस हैं। ठीक है, अब हम इसे स्केल से मेजर करेंगे। तो जब भी हम लाइन को, लाइन सेगमेंट को मेजर करेंगे तो हम जीरो से मेजर करना शुरू करेंगे। जैसे कि ये देखिए, ये लाइन है ए बी, हमें इसे मेजर करना है। तो हम कैसे मेजर करेंगे, यहाँ पे देखिए पॉइंट ए बी जो है, हम पॉइंट ए बी को जीरो पे रखेंगे। हम वन से मेजर करना स्टार्ट नहीं करेंगे, हम जीरो से स्टार्ट करेंगे। तो हम यहाँ पे देखिए ये जीरो है, हम यहाँ पे इसे रखते हैं इस पॉइंट को जीरो पे। और ये देखिए कहाँ तक आ रहा है, ये देखिए यहाँ पे ये सेवन है। ठीक है, सेवन के बाद, सेवन के बाद भी ये जा रहा है तो कितने लाइंस जा रहा है, हम इसे काउंट करेंगे। One two three four five, ये फाइव, सेवन के बाद फाइव तक जा रहा है। It means कि ये जो लाइन है वो कितना मेजर हुआ है, सेवन पॉइंट फाइव। ठीक है, और जब ये टेन तक पूरा आ जाता तो एट हो जाता, बट ये सेवन के बाद मैंने बताया कि हर एक नंबर्स के बीच में टेन लाइंस की गैपिंग है, तो यहाँ ये हमारा लाइन मेजर होके आया सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो हम इसे राइट करेंगे सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर ठीक है? के बाद हम इसे कैसे राइट करेंगे, आपको पता है लाइन सेगमेंट को हम कैसे डिनोट करते हैं, आप इसे डिनोट भी करेंगे। ए बी बार ठीक है? कितना है हमारा A B line segment measure होके 7.5 is equal to 7.5 centimetre ठीक है? Now come to the next अब हमें इसे मेजर करना है सी डी तो हमें ये लाइन सेगमेंट मेजर करना है तो हम फिर से रूलर से मेजर करेंगे स्केल से। कैसे करेंगे हम? पॉइंट सी जो है, हम ज़ीरो से ज़ीरो पे रखेंगे। ठीक है, हम ज़ीरो से मेजर करना हमेशा स्टार्ट करते हैं, वन से नहीं। तो हम इसे ज़ीरो पे रखेंगे। तो हम इसे ज़ीरो पे रखेंगे स्टार्टिंग पॉइंट को, सी है स्टार्टिंग पॉइंट ज़ीरो पे, ठीक है? और देखिए एंडिंग पॉइंट जो हमारा डी है वो कहाँ पे मेजर होके आता है? Zero, one, two, three, four, five, six, ये हमारा सिक्स पे आया। It means कि ये जो हमारा लाइन है, लाइन सेगमेंट, वो कितना, इसका क्या मेजर है इसका? सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है? हम इसे कैसे राइट करेंगे, कैसे डिनोट करेंगे? C D bar is equal to six centimetre, ठीक है? तो आप जब भी मेजर करोगे तो आप ज़ीरो पे रखोगे स्टार्टिंग पॉइंट और एंडिंग पॉइंट जहाँ पे भी आएगा वहाँ तक आपका मेजर हो जाएगा, ठीक है? और जब भी आप स्केल से करोगे तो आप सेंटीमीटर के साइड से मेजर करोगे। यहाँ देखिए सेंटीमीटर लिखा है। तो चलिए अब हम ड्रॉ करना सीखेंगे। तो यहाँ हम ड्रॉ कैसे करेंगे? यहाँ हमारा लाइन सेगमेंट है ई एफ और इसका मेजरमेंट दिया है 3.5 सेंटीमीटर, ठीक है? इसका मेजरमेंट दिया है। तो हमें इस मेजरमेंट से अब लाइन सेगमेंट ड्रॉ करना है। तो हम स्केल से ही यूज करेंगे फिर से। तो देखिए हमें क्या ड्रॉ करना है, 3.5। तो थ्री, तो हम जब भी मेजर करते हैं आपको पता है हम जीरो से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ देखिए हम जीरो से स्टार्ट करेंगे और हम 3.5 जहाँ पे है, ये देखिए वन, ज़ीरो, वन, टू, थ्री और ये फोर है, तो फोर से पहले यहाँ पे देखिए थ्री, यहाँ पे फाइव है, 3.5 यहाँ पे आया, बीच में टेन लाइन्स होते हैं तो थ्री के बाद फाइव लाइन्स तक, तो हुआ 3.5। तो हमें जीरो से यहाँ तक आना है, है ना? तो हम इसे अब ड्रॉ कर लेंगे।
Three point five three point five तक हम आ गए, ज़ीरो टू थ्री पॉइंट फाइव ठीक है? तो हमने लाइन सेगमेंट ड्रॉ किया, अब हम इसे नेम कर देंगे पॉइंट को। क्या है name? E F E F कितना हमने ड्रॉ किया? 3.5 तो आप राइट कर दीजिए 3.5 सेंटीमीटर ठीक है? नेक्स्ट है हमारा ए बी लाइन सेगमेंट को हमें नेम करना है ए बी और कितना इसका लेंथ है? नाइन सेंटीमीटर तो हम नाइन सेंटीमीटर ड्रॉ करेंगे। तो स्केल में देखिए ज़ीरो से हम स्टार्ट करेंगे और नाइन तक जाएँगे, नाइन सेंटीमीटर तक। ठीक है? तो हम यहाँ पे इसे मार्क कर लेंगे। ज़ीरो यहाँ पे है और नाइन का है हमारा? सेवन, एट, नाइन, यहाँ है हमारा नाइन। ठीक है? तो अब हम इसे ड्रॉ कर लेंगे। नाइन हो गया? ये हो गया हमारा नाइन सेंटीमीटर। अब हम इसे पॉइंट देंगे और पॉइंट का नेम राइट करेंगे, ए बी। और ये कितने सेंटीमीटर का हमने ये लाइन सेगमेंट ड्रॉ किया? नाइन सेंटीमीटर का। वैसे राइट कर देंगे, ठीक है? तो इस तरीके से हम लाइन सेगमेंट ड्रॉ करेंगे, ठीक है, with the use of scale. तो आप स्केल से ऐसे ही करोगे, जब भी आपको मेजर करना है लाइन सेगमेंट या ड्रॉ करना है तो आप ज़ीरो से स्टार्ट करोगे, वन से नहीं करोगे, ज़ीरो से, और हमेशा सेंटीमीटर के साइड से मेजर करोगे या ड्रॉ करोगे, ठीक है? तो आप इसी तरीके से करोगे। एंड स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूं कि जब भी आप मेजर करोगे, ड्रॉ करोगे, कुछ भी करोगे ज्योमेट्री में, तो आप पेंसिल यूज करोगे। मैंने यहाँ पे स्केच कलर यूज किया क्योंकि आपको वीडियो में क्लियर दिखे, इसीलिए मैंने स्केच यूज किया, बट आप पेंसिल यूज करोगे, ठीक है? हमेशा हम पेंसिल से ही ज्योमेट्री में ड्रॉ करते हैं, ओके? तो आप पेंसिल यूज करोगे। Thank you.